हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही चटपटा सा स्नैक्स chilli potato, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही यम्मी लगती है, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने आलू ले लिया है, उसे हम अच्छे से पील कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए मैंने सारे आलू को पील कर लिया है। अब इसे हम पतला पतला इस तरीके से लंबा लंबा काट लेंगे हम चाकू से। यहाँ मैंने सारे आलू को काट लिए हैं। अब इसे हम पानी से अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे। तो मैंने यहाँ अच्छे से इसे धोकर साफ़ कर लिया है। अब इसमें हम दो बड़े चम्मच मैदा डालेंगे, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और एक चम्मच हम चावल का आटा डालेंगे। इससे बहुत ही क्रंची बनती है ये। और इसमें हम थोड़े से स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हल्का सा पानी डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे आलू पे अच्छे से कोट हो जाए। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ध्यान रहे ऑयल पूरा अच्छा गर्म होना चाहिए। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो हम सारे आलू को इसमें डालेंगे धीरे धीरे करके। और इसे हमें डीप फ्राई करना है, बिल्कुल तेज़ आंच पे फ्राई करना है हमें। थोड़ी देर बाद इसे हम चला लेंगे। ये देखिए ये कितना अच्छा से फ्राई हो चुका है, अब बहुत ही क्रंची बनकर तैयार हुआ है। तब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी तरीके से हम सारे आलू को फ्राई कर लेंगे। जब आलू फ्राई हो जाए सारा तो अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें चॉप की हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डालेंगे और इसे हल्का भूनेंगे हम। इसे हल्का ब्राउन होने तक हम भून लेंगे इसे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। ये लहसुन अदरक अब अच्छे से भुन चुका है तो इसमें हम एक बड़ा प्याज चॉप करके डालेंगे और थोड़े से शिमला मिर्च छोटे छोटे बारीक कटे हुए डालेंगे और इसे अच्छे से चलाएंगे मिक्स करते हुए।
और अब इसे हम ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तीन मिनट हो गए हैं और ये हल्का हल्का भुन चुका है। बस ज़्यादा नहीं भुनना है हमें, हल्का ही भुनना है ताकि ये थोड़ा क्रंची रहे। अब इसमें हम थोड़े से टमाटो केचप डालेंगे, थोड़ी सी रेड चिली सॉस डालेंगे और थोड़े से सोया सॉस। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और बनाना भी सिंपल है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब यहाँ पर मैंने इसमें थोड़े से एक चम्मच कॉर्नफ्लावर को पानी में घोल कर डाला है, इससे इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे डालकर और इसे ढककर हम एक मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए एक मिनट हो गए हैं और ये बहुत अच्छा सा इसका ग्रेवी जैसा बन गया है। अब इसमें हम फ्राई किए हुए आलू को डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खाने में बहुत टेस्टी लगती है और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अब सारे आलू को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही चटपटा सा स्नैक्स तैयार है, तो आप भी इसे बनाइए और गर्म गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइएगा।